जाल और मैं सातवी पास पेटी का घर बसानी के लिए घरवालों ने 18 साल की एक लड़की की शादी 58 साल के भुजुर्ग से कर दी फेरे लेते हुए जब लड़की ने सहरे में अपने दूले को देखा जो कि उसकी बाप से भी जादा उम्र का था तो लड़की के खोश ही उड़ गए शादी के बाद जब उसने विरोध जताया तो पती ने उसे पीटा तीन दिन बाद जब लड़की ससुराल से वापस अपने पीहर आई तो उसने घरवालों से कहा कि मैं मड़ जाओंगी लेकिन वापस ससुराल नहीं जाओंगी गरवालों ने साथ नहीं दिया तो लड़की ने गाउ में एक WhatsApp में वाइज मेसेज भेज कर मदद मागी वाइज मेसेज में लड़की बोल रही है कि मैं जोशना बोल रही हूँ मैं ससुराल नहीं जाना चाहती मेरे पिताजी निर्दोश हैं मेरे पिताजी को इस बारे में कुछ भी नहीं पता वो बहुत दुखी है और उनको इस बारे में कुछ भी जानकारी प्राप्त नहीं है मेरे चाचा चाचा और मेरे साथ जबरदस्ती करके मुझे शुसरा भीजना चाते हैं इसके बाद एक और वोईज मेसेज उसने भीजा जिसमें कहा कि मैं अपने बहन के बराबर हूँ और मेरी मदद कीजिए, मेरी मा भी नहीं है और मेरे चाचा और चाचा मेरे साथ जबर्दस्ती कर रही है इन दो मैसेजों के बाद पूरा मामले का खुलासा हुआ, मामले से जुड़ा हर सजानी के लिए लोगों का जमाबड़ा लग गया और ये नियूस बहुत जल्दी और बहुत तेजी से पूरे गाओं में वाइरल होगे दरसल मामला जालोर के राजपुरा गाओं में रहने वाले गंगाराम को जनोंने ग्यायज उनको अपने बेटे नरेश और बेटी जोसना की शादी आटा साटा में कारलू गाओं के सूरता राम और उनकी बहन से परवाई थी पिता से भी जादा उम्र के व्यक्ति से शादी करने से नाराज जोसना शादी के तीन दिन बाद सूराल से अपनी घर आई घरवालों ने वापस सूराल ज़ानी का दवाब बनाया तो उन्होंने वाटसप गुरूप में एक वोईज मैसेज भीज कर समाज और गाओं के लोगों से मदपल की अपील गी कुछी समय में मैसेज बाइरल हो गया और लड़की की जबरदस्ती शादी करने की बाद पूरे गाओं में आपकी तरह फैल गई परिजनों ने जोशना को सस्राल भीजनी का फैसला बदल लिया अब परिवार बाले बात कर रहे हैं कि वह उन्होंने शादी रद करती है क्योंकि उनकी बेटी को धूला पसंद नहीं है अब जब बेटी का फैसला बदलेगा या फिर बेटी उनसे कुछ कहेगी और जैसा उ जो उसला की जो मात्रवी 18 साल की है और जिसकी शादी 58 साल की है आप सभी की इस पूरे मामले को लेकर क्या कुछ राय है हमें ज़रूर बताएं